Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. चलिए तो आइए आज हम कर रहे हैं कुछ क्वेश्चंस। तो आज यहाँ पर मैं आपको कंटिन्यूटी के एक बेहतर कंसेप्ट की ओर लेकर के चलूँगा कि किसी हाई लेवल क्वेश्चन में कंटिन्यूटी में हम किस तरीके से कुछ दिए गए कांस्टेंट की वैल्यू निकालते हैं। ओके, तो सबसे पहले क्वेश्चन लिखिए। क्वेश्चन है find the value of p in the function, मतलब आपको वैल्यू ऑफ किसकी फाइंड करनी है, p की वैल्यू फाइंड करनी है इस फंक्शन में। So what is the value of p in the function f x equals to, मैं आपके सामने फंक्शन लिख रहा हूँ, function f x is equals to four to the power x minus one divided by sine of x upon p into log of one plus x cube by three, x square by three. Okay, ये आपके पास फंक्शन है and this is provided when when x is not equal to 0 and uh, another situation is given, you have given the function 12 log 4 whole to the power 3 and it is given when x equal to 0. So question कह रहा है कि अगर लिमिट, अगर ये जो है इट्स अ कंटिन्यूअस फंक्शन, ये कैसा फंक्शन है, कंटिन्यूअस फंक्शन है, तो आपको वैल्यू बतानी है कि p की वैल्यू क्या होगी। सो ऑल यू नो कि अगर फंक्शन कंटिन्यूअस होता है तो x पर जो फंक्शन की वैल्यू होती है वो लिमिटिंग वैल्यू के बराबर होती है। मीनिंग यू कैन से कि फंक्शन के कंटिन्यूअस पर क्या कंडीशन होती है, limit x tends to zero f x is equals to f की वैल्यू ज़ीरो पर। ओके, मतलब कुल मिलाकर के आपके पास ये जो फंक्शन की वैल्यू होगी इसके लिमिटिंग वैल्यू निकालना है और उसको हमको कंपेयर कराना है किससे, ट्वेल्व लॉग फोर की पावर थ्री से। सो, हम चलिए निकालते हैं limit x tends to three, sorry x tends to zero, four to the power x minus one upon sine x by p, तो साइन एक्स अपॉन पी और log of one plus x cube by three. देखिए इस क्वेश्चन को करने के कई तरीके हैं, बट हम इसको uh, ऐसे क्वेश्चन ऐसे तरीके से करते हैं कि जल्दी जल्दी आंसर आ जाए। एक तरीका तो आपके पास एल हॉपिटल रूल है जो कि बहुत बड़ा हो जाएगा इस क्वेश्चन में, क्योंकि वैसे ज़ीरो पुट करेंगे तो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो की फॉर्मेट तो साफ दिख रही है, बट एल हॉस्पिटल से ये बहुत बड़ा हो जाएगा। अब देखिए कुछ स्टैंडर्ड फॉर्मेट लिखते हैं लिमिट के, और लिमिट के स्टैंडर्ड फॉर्मेट क्या होते हैं, जैसे limit a to the power x minus one upon x, limit x tends to zero a to the power x minus one, तो ये क्या बनता है, ये बनता है log e base a. Okay, तो यहाँ पे पहली चीज़ तो ये बन रही है, तो a to the power x minus one upon x चाहिए है, तो मैंने यहाँ पर क्या किया है, x का मल्टीप्लाई नीचे किया है तो x का मैं ऊपर भी करूँगा। ओके, और यहाँ पर मुझे देखिए इधर क्योंकि एक्चुअली मुझे p चाहिए है तो मैं यहाँ पर भी p का डिवाइड करूँगा और p का मल्टीप्लाई साथ में ही करूँगा, ठीक है।
तो four to the power x minus one का होल क्यूब है। एक चीज़ मैं आपको बताना गलती से लिखना भूल गया था। तो four to the power x minus one का एक्चुअली होल क्यूब है, तो यहाँ पे आएगा तो ये एक्स की पावर थ्री इधर भी मुझे देना पड़ेगा, तभी ये ऐसा बनेगा a to the power x minus one upon x. तो नीचे आपने किसका एक्चुअली मल्टीप्लाई किया है, एक्स क्यूब का, तो यहाँ भी आपको एक्स क्यूब का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ओके डन, कोई मिस्टेक तो हो नहीं रही है यहाँ पे। देखिए यहाँ, यहाँ पर आपने एक्स बाई थ्री, एक्स की पावर थ्री का डिवाइड कर दिया है, ठीक है। साइन एक्स बाई पी है तो आपने एक्स बाई पी का इधर पे डिवाइड कर दिया है, बट एक एक्स का कहीं अभी भी गड़बड़ी हो रही है। आइडेंटिफाई करिए कि एक एक्स कहाँ पे कम हो रहा है। देखिए यहाँ पे आपने एक्स क्यूब नीचे दिया तो आपने यहाँ पे एक एक्स क्यूब ऊपर दे दिया। ओके, अब समझ में आ गया है गलती कहाँ पे हुई है। देखिए हमने क्वेश्चन लिखने में थोड़ी सी मिस्टेक कर दी है, ये बहुत ज़्यादा होता है तो आप लोग क्वेश्चन लिखते समय प्लीज़ ध्यान रखेंगे। देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, ओके, और यहाँ पर टोटल हमारे पास जो है साइन एक्स, एक्स क्यूब का हमने नीचे किया था तो एक्स का ऊपर कर दिया था, और हमें एक एक्स हमने इसको दे दिया तो इसके पास अभी एक्स स्क्वायर ही बचा है। क्या हुआ है, मैंने करा है एक्स क्यूब का मल्टीप्लाई किया था ऊपर, जिसमें से एक एक्स मैंने इसे दे दिया तो मेरे पास ये एक्स स्क्वायर बचा हुआ है। अब बिल्कुल सही है कंडीशन। और देखिए यहाँ पर आप थ्री का डिवाइड करिए और यहाँ पे थ्री का मल्टीप्लाई कर दीजिए। इसके बाद आपके पास इस, आपके पास फॉर्मेट्स जो हैं वो ओरिजिनल फॉर्म में बन चुके हैं, जो आपकी लिमिट आपके पास स्टैंडर्ड लिमिट मौजूद होती है। देखिए तो यहाँ पे limit x tends to zero जब आप अप्लाई करेंगे तो limit eight x tends to zero a की power x minus one upon x, ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा लॉग ए। सो ये बन गया लॉग ए, यहाँ पे कितना है फोर, ओके, तो लॉग फोर हो गया है यहाँ पे, ठीक है ना, लॉग फोर हो चुका है। और लॉग फोर की होल पावर क्या लगी हुई है, लॉग फोर की होल पावर यहाँ पे थ्री आ जाएगी, ठीक है। Into x by p upon sine x by p, p कितना हो जाएगा यहाँ पर मित्रों, ये हो जाएगा वन इंटू ये हो जाएगा पी, और ये log x upon one upon x square by three, तो ये भी कितना हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, इंटू कितना हो जाएगा three, equals to, equals to twelve log four की होल पावर थ्री। ये देखिए यहाँ से twelve log four, log four की होल पावर थ्री कैंसिल हो जाएगा, and three p equals to twelve, so p equals to twelve by four, so p is equals to कितना आ गया, थ्री आ गया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा p इक्वल्स टू थ्री। हाँ, थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हो गई है कैलकुलेशन में हल्की सी। आप देखिए यहाँ पे p की वैल्यू थ्री नीचे आएगा, so p equals to four आएगा। मैंने गलती से थ्री लिख दिया था। सो पी इक्वल्स टू कितना आ गया हमारे पास में? फोर आ गया। तो इस तरीके की कंटिन्यूटी की प्रॉब्लम्स हैं, आप ऐसे ही इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसका एक और मेथड होता है एक्सपेंशन मेथड, जो कि थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, तो मैं कहूँगा कि उसको मत करिए। अगर आपको ये बन रहा है तो अच्छी बात है। एक्सपेंशन मेथड भी इसका हो सकता है, जहाँ पर आप फोर की पावर एक्स और साइन एक्स बाई पी और लॉग वन प्लस एक्स की एक्सपेंशन आप लगा सकते हैं। वो भी एक मेथड है, बट वो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, तो उसको अवॉइड कीजिए। देखिए जी, यहाँ पर जो आइडेंटिटी यूज़ हुई है, मैं एक बार उनको बता देता हूँ कि कौन कौन सी आइडेंटिटी यहाँ पर इस्तेमाल हुई है। एक आइडेंटिटी तो यहाँ पर इस्तेमाल हुई है limit x tends to zero, okay, a to the power x minus one, okay, upon x equal to, ये ऊपर एक्स लिखा है, ए की power x minus one upon x equals to होता है लॉग ई बेस ए, या इसे डायरेक्टली लॉग ए भी बोलते हैं। एक तो ये आइडेंटिटी हुई है, दूसरी इस, इस्तेमाल हुई है limit x tends to zero log of one plus x upon x equals to कितना होता है, वन होता है। दूसरी आइडेंटिटी ये इस्तेमाल हुई है। मित्रों, अगर आप इस क्वेश्चन को चाहें तो एक और तरीका है, इस क्वेश्चन को आप एक दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। उस क्वेश्चन को भी मैं आपको दिखाता हूँ कि उस तरीके को भी मैं आपके सामने डिस्कस करता हूँ कि इसको कैसे कर सकते हैं। वो है एक्सपोनेंट मेथड या एक्सपेंशन मेथड है, एक्सपोनेंट मेथड नहीं, एक्सपेंशन मेथड कर लीजिए या उसे आप प्रसार विधि भी बोल सकते हैं। ओके, तो कैसे करते हैं देखिए, उसके लिए सबसे पहले जो है आपको प्रसार पता होना चाहिए ए की पावर एक्स की। तो ए की पावर एक्स की जो प्रसार होती है वो क्या होती है, ए की पावर जीरो आप डालेंगे तो वन से शुरू होगी, मतलब ये प्रसार one plus x log a plus x log a का whole square upon factorial two, okay, plus x log a का whole cube divide by factorial three. ये इस तरीके से प्रसार आगे बढ़ती जाती है। और लॉग वन प्लस एक्स की प्रसार तो आप लोग जानते ही होंगे, x minus x square by two, factorial नहीं होता, plus x cube by three minus x की पावर फोर बाई फोर। ये प्रसार जो होती है ये लॉग एक्स की इस तरीके से हुआ करती है। तो इस क्वेश्चन को देखिए, यदि हम करें एक्सपोनेंट मेथड से, सॉरी एक्सपेंशन मेथड से, प्रसार विधि से, तो किस तरीके से हम कर पाएंगे इसको एक्सपेंशन मेथड से। लेट्स सी गाइज. तो हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है limit x tends to zero, ऊपर है four to the power x minus one का होल क्यूब डिवाइडेड बाई नीचे है sine x by p, sine x by p and two log of One plus x square by three. अब क्वेश्चन मैंने एकदम सही लिखा है, इसमें कोई गलती नहीं करी है। आइए देखते हैं इसको कैसे आगे बढ़ाया जाए इस क्वेश्चन को। तो <clears throat> देखिए ए की पावर x minus one है तो यहाँ पे limit x tends to zero, okay, power three तो रहेगी, ए की पावर x तो मैंने बताया था one plus x log a, तो ये हो जाएगा x log four by factorial one plus x log four का whole square by factorial two plus x log four का फैक्टोरियल थ्री नीचे फैक्टोरियल टू का होल क्यूब, इस तरीके से एक्सपेंशन चलेगी। और लास्ट में बैठा हुआ है कौन, माइनस वन, ये वाला, तो ये माइनस वन मैंने लिख दिया है, divided by sine x by p, और यहाँ पे पावर होल क्यूब चढ़ाना मत भूलिए, इन टू। अब देखिए यहाँ पे ये लॉग की एक्सपेंशन खुलेगी, लॉग वन प्लस एक्स, तो log one plus x equal to बताया था एक्स, एक्स की जगह कौन बैठा है, x square by three, x minus one upon two x का स्क्वायर, ओके, तो एक्स स्क्वायर बाई थ्री का होल स्क्वायर, फिर plus one upon three x का होल क्यूब हो गया था, तो एक्स स्क्वायर बाई थ्री का होल क्यूब, इस तरीके से ये एक्सपेंशन जो है चलती जाएगी, प्लस माइनस प्लस, और फिर क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ माइनस आ जाएगा। चलिए अब देखिए आपके पास में यहाँ पर जो है आपका वन से वन जो है कैंसिल हो गया है, और आप यहाँ से x की पावर वन यदि कॉमन लेते हैं तो x की पावर वन यदि कॉमन लेंगे तो बाहर क्या बन के निकलेगा, x cube. तो limit x tends to three, ये x cube हो गया, नीचे बैठा हुआ है कौन, साइन एक्स अपॉन पी, और x cube ऊपर से कॉमन लेने के बाद अंदर क्या बचा, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे बचेगा ओनली लॉग फोर प्लस, देखिए इन टर्म्स में x की स्क्वायर है तो कम से कम एक x तो बचेगा, मतलब terms of x, terms of x, ठीक है ना। और नीचे से अगर आप एक्स स्क्वायर कॉमन ले लें तो यहाँ पर क्या बचेगा, देखिए one by three minus terms of x ऐसा बचेगा। अब देखिए क्या करना आपको, अब यहाँ पर आपके पास एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर से एक्स क्यूब कैंसिल हो गया, एक एक्स बच गया है। आपके पास x और x अपॉन पी नीचे बचा हुआ है, तो यहीं पर p का डिवाइड करिए और यहीं पर p का मल्टीप्लाई करिए, तो ये बन जाएगा standard limit x upon p by sine x by p, जिसकी वैल्यू वन हो जाएगी। और कुल मिला के अब लिमिट यदि आप पुट कर देते हैं, limit x tends to zero था सॉरी, तो limit x tends to zero यदि आप यहाँ पे पुट कर देते हैं तो देखिए कितना आ जाएगा, p into sine x by p upon sine x by p हो गया है ये, और यहाँ पावर होल पावर थ्री लगी हुई है। तो देखिए अब जैसे ही x की वैल्यू जीरो डालेंगे तो टर्म्स ऑफ x सारे क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे, केवल क्या बचेगा, लॉग फोर, ओके। और यहाँ पे सारे टर्म्स ऑफ x क्या हो जाएंगे, जीरो, केवल बचेगा वन अपॉन थ्री जो मल्टीप्लाई होके कितना आ जाएगा वन बाई थ्री। और दिए गए क्वेश्चन में आपको पता था कि ये जो वैल्यू इक्वल थी वो किसके इक्वल थी, और लॉग फोर की पावर थ्री है तो थ्री चढ़ाना पड़ेगा यहाँ पे। बहुत सारी चीज़ें ध्यान रखनी पड़ती जब आप एग्जाम में क्वेश्चन करते हैं तो, और वहाँ तो बहुत प्रेशर रहता है।
तो अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम निकालना। सो लॉग थ्री एंड ये क्या दिया हुआ था क्वेश्चन में हमको? ये गिवन था this is equals to twelve log four का whole cube so I can compare it with twelve log four का whole cube okay whole cube चलिए लॉग फोर होल क्यूब से log four whole cube cancel हो गया तो three p equals to twelve आ गया हमारे पास okay three p equals to twelve three p equals to twelve so p equals to twelve upon three so p equals to हो गया मेरे पास कितना? फोर चलिए, आइए दोस्तों तो इस तरीके से ये क्लियर हो चुका है हमारे पास में, ये हमें कैसे करना है। Thank you so much.